अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें Dangal Play App.
गुरु माँ, रूही को ज्यादा तकलीफ तो नहीं होगी ना?
ये पूजा बहुत शक्तिशाली है और इसका असर भी बहुत शक्तिशाली होगा। थोड़ी बहुत तकलीफ हो सकती है।
माँ, ये जो कुछ भी हो रहा है ना, ये मुझे सही नहीं लग रहा है।
समर, तुम अपनी भाई जैसी बातें मत करो और चुपचाप गुरु माँ की बात सुनो।
माँ पर
रूही बेटा, तुम अपने परिवार और नाहार के लिए इतना नहीं कर सकती।
आप सब लोग इसे अपने मुंह में ग्रहण कीजिए।
मम्मी जी, मुझे बहुत गर्मी लग रही है। मम्मी जी, बहुत जलन हो रही है।
भाभी,
काले जादू का स्रोत यही लड़की है। आपके घर की बहू रूही।
आज हमने सोच लिया घर की तिजोरी की चाबियां गोपाला को सौंप दे।
हमारे होते हुए ये चाबी आप किसी और को कैसे दे सकती हैं? इस चाबी पर सिर्फ हमारा हक है।
ये एपिसोड देखिए YouTube पर रात 9 बजे।
क्या कह रही है गुरु माँ? रूही काला जादू करवा रही है।
इसके मन में खोट है और इसका मन भी काला है।
तभी इसके ऊपर इस जड़ी बूटी का ऐसा असर हो रहा है।
नहीं नहीं गुरु माँ, मैं क्यों अपने परिवार पर काला जादू करूंगी? मुझे तो ये सब कुछ पता भी नहीं है, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया।
हाँ गुरु माँ, आपको कोई गलतफहमी हुई है। रूही का मन तो बहुत साफ और सुंदर है।
सांच को आंच नहीं, हम अभी अपनी बात साबित कर सकते हैं। काली शक्तियों को पूजने वाले इन पवित्र चीजों से दूर भागते हैं। ये देखिए, इस पवित्र गंगा जल से इसे जलन हो रही है।
माँ पर शायद इस गंगा जल में भी तो कुछ हो सकता है ना। मैं देखता हूँ।
समर,
माँ पर
तुम इन सब चीजों से दूर रहो और गुरु माँ को अपना काम करने दो।
बच्चा है सोनी जी, बहुत उत्सुकता है इसे। इसकी उत्सुकता हम अभी शांत किए देते। हो गई तसल्ली बेटा, तुम पर इस गंगा जल का कोई असर नहीं हुआ।
दादी जी, मम्मी जी, मुझे नहीं पता मुझे इतनी जलन क्यों हो रही है, लेकिन मैं सच कह रही हूँ, मैं कुछ नहीं किया। दादी जी, आप प्लीज मेरा यकीन कीजिए। आप दीदी जी, मम्मी जी, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया।
दादी जी सब क्या कर रही हैं आप?
वही जो तुम्हें बहुत पहले करना चाहिए था।
दादी जी मैं इस घर से कहीं नहीं जाऊंगी, छोड़िए मेरा सामान। दादी जी आप क्यों पीछे पड़ी है मेरे? क्यों मुझे सुख चैन से जीने नहीं दे रही है? क्या बिगाड़ा है आखिर मैंने आपका? क्या कर दिया मैंने आपके साथ?
मेरा पोता छीना है तुमने मुझसे।
मेरे पिंकू को मुझसे दूर किया है तुमने। जो लड़का मुझसे बगैर पूछे सांस तक नहीं लेता, उसे मेरे खिलाफ भड़काकर, उसे भगाकर शादी कर ली तुमने। अरे जब से तुम्हारे कदम पड़े हैं इस घर में, इस घर का सुख चैन सब छीन गया है। हीरे के जैसा मेरा पोता, करोड़ों में एक,
गले क्या पड़ा?
जिसकी किस्मत में तुम्हारे जैसा पत्थर आ गया, जिसे मैं अपने पोते की जिंदगी से निकाल कर रहूंगी। चलो हटो।
कहीं नहीं जाऊंगी मैं, कहीं भी नहीं जाऊंगी। और कोई बच्चा नहीं आपका पोता जो मैंने उसको भगा के शादी कर ली। पिंकू जी ने खुद अपनी मर्जी से मुझसे शादी की थी और इस घर की ना बहू हूं मैं। कहीं नहीं जाऊंगी मैं, कहीं भी नहीं जाऊंगी।
मैं भी देखती हूँ कैसे नहीं जाओगी।
दादी,
दादी, ये दादी क्या हुआ आपको? दादी ये चोट कैसे?
मिश्रा जी, कल जो मशीन खराब हो गई थी अभी चालू हो गई ना?
क्या मशीन खराब नहीं? क्या बोल रहे हैं आप? कल मुझे कॉल आया, काम रुक गया, मशीन खराब हो गई और आप बोल रहे हैं कि मशीन खराब ही नहीं हुआ।
सर मैं कल छुट्टी पर था, मुझे पूरी बात नहीं पता। मैं अभी पता करके आपको बताता हूँ।
ठीक है, आप थोड़ा जल्दी बताइए मुझे। वैसे बात तो सही है, मशीन्स की कोई भी इशू होती है तो मुझे मिश्रा जी ही कॉल करते हैं, और अगर वो कल नहीं थे तो मुझे कॉल किसने किया?
इसे बांध लो।
पता नहीं ये सब क्या हो रहा है। जब से ये गुरु माई है, इतनी अजीब चीजें क्यों हो रही है मुझे समझ नहीं आ रहा।
रूही, क्यों किया तुमने ऐसा?
किस जन्म का बदला ले रही थी आप सबसे? रूही, हमने तुम्हारे साथ जो भी गलत किया था उसकी माफी हमने तुमसे मांग ली थी, फिर ये सब क्यों रूही? तुम्हारी गलती को अपनाकर तुम्हें इस घर की बहू माना, तुमने और अपने में कभी कोई फर्क नहीं किया, तुम्हें ससुराल में बेटी की तरह रखा, और तुमने क्या किया बदले में? अपने परिवार और पति के ऊपर काला जादू कर रही थी। क्यों रूही, क्यों? इस घर में रुकने का फैसला तुम्हारा था रूही, तो फिर हम सबको सजा क्यों? क्यों?
मम्मी जी, ये सब झूठ है, मैं खुद इन चीजों को नहीं मानती और फिर मैं ऐसा क्यों करूंगी? ये सब मेरे लिए क्या मायने रखती है? मैं क्यों जानबूझकर अपने घर को नुकसान पहुंचाना चाहूंगी? मैं क्यों काला जादू करूंगी? मम्मी जी ऐसा कुछ नहीं है। मम्मी जी मुझे नहीं पता मुझे इतनी जलन क्यों हो रही है। जरा गुरु माँ को कोई गलतफहमी हो गई है।
गलत फहमी तो तुमको हुई थी रूही। तुम्हारे इस अच्छाई के ढोंग को पकड़कर कोई तुम्हारे सच तक नहीं पहुंच पाएगा। अपने काले जादू से इसने आप सबकी आंखों पर अपने प्यार का पर्दा डाला हुआ है। इसके माथे की लकीरें साफ साफ बता रही हैं इसकी और आपके बेटे नाहर की शादी सही हालातों में नहीं हुई थी, इसलिए इस घर में पैर जमाने के लिए इसने आप सब पर काला जादू किया, जो अब इस कदर बढ़ चुका है कि उसका असर इस परिवार की खुशियों और आपके बेटे की सेहत पे पड़ रहा है।
गुरु माँ, इस काले साए से बचने का कोई तो उपाय बताइए प्लीज।
बस एक ही उपाय है।
छोड़िए मुझे।
अब देखिए मन सुंदर दंगल प्ले पर टीवी से पहले।